नमस्कार सातियों एक बार पिर सें आपका स्वागत है हमारे यूटूब चेनल स्पीड नेटरुपर दोस्तों आज का ये वीडियो EPS 95.05 के लिए बहुत खास है क्योंकि आज के इस वीडियो में सभी EPS 95.05 को सरकार की तरप से मोधी सरकार की तरप से बिज़ी पी सरकार की त सबी साथ क्रोड करमचारियों को इप्यपो के मेंबर्स हैं साथ क्रोड लोग उनको भी बहुत बड़ी खुश खबरी दी गई है यह इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग और बहुत यूजफूल हने वाला है आपके लिए इ आप इस वीडियो को सुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखें हैं दोस्तों हमेशा सही और सटिक जानकारी बताने वाला एक मातर बरोसेमन चैनल है जहांपर आपको सिरफ और सिरफ और सिरफ ओनली फोर एप्यस 95 पैंसनरों की ही अपडेट यहां पर प्रोविड करवाई जाती है ओनली फोर वही अपडेट दिखाए जाती है जो सची हो सही हो अच्छी हो इसलिए आप से रिक्वेस्ट करते हैं कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों प्रदानमंत्री जी नरेंदर मोदी जी से EPS 95 की दो बार मुलाकात हो चुकी है दो बार प्रदानमंत्री जी ने भी रख दी है आने वले इस टाइम में राजस्तान के अंदर बहुत सारी गोशना है की गई कि पैंशन 10,000 रुपे कर दी गई जहां पर आपको बता दें दो दिन के अंदर आगे के भी इस आने वले चुनाओं को देखते हुए किसानों का जो मौज जा है वो भी माप करने की बात कही जा रही है जो कैसी सी है वो भी माप करने की बात कही जा रही है इसलिए एक सरकार जो वरतमान में है वो माप करने की बाते कर रही है दूसरी सरकार अगर केंदर में है तो वो बड़े रूप में एक्शन लेने की बात कर रही है कि अब सभ EPS 95 pensioner को pension है जो पूरी मिलने चाहिए pension 4500 प्लस DA मिलना चाहिए ये इनका हक है ये इनका हक इनको मिलना चाहिए पुरा तो सभी pensioner इसलिए तयार हैं क्योंकि अब आने वाले इसे महीने में आपको बता दें अगश्त महीने से हैं इसी सभी pensioner को pension बढ़ोतरी होकर के मिलने वाल ही है ये परदर्मांतरी जी की तरफ से एक लेटर जारी करके बिजेपी सरकार की तरफ से एपी एपो को दाग दिया गिया है कि अब आने वाले इस अगस्त माइने में सभी पैंसनर जो पिछले छे साल से बड़ी घोशनाओं का इंतिजार कर रहे हैं उन सभी पैंसनरों को ये बड़ा तोफा मिलना चाहिए तो ये बड़ा तोफा सभी पैंसनरों के सिधे अकाउंट में आने वाला है मैं हमेशा सही और से टिक जान करें बताऊंगा एक बड़ी अपडेट और निकल कर आ रही है वो नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही लेकर गाने वाले हैं आप चैनल से जुड़े रहें धन्यवाद